नमस्कार दोस्तों, मैं भाषा और आप देख रहे हैं न्यूज़ क्लिक पर पड़ताल दुनिया भर की। विश्व कूटनीति में एक युद्ध कितनी बड़ी तबाही को अंजाम देता है, इसकी ताजा तस्वीर देखने को मिल रही है Ukraine की धरती से। Ukraine ने अपना Counter Offensive शुरू कर दिया है और इससे सबसे पहले निशाने पर आया एक बांध। यह बांध किस तरह से तबाही लाएगा, इसे लेकर तो आशंका हो ही रही है, लेकिन साथ ही साथ दूसरी अहम खबर जिस पे हम आपके साथ चर्चा करने जा रहे हैं वह है सेंट्रल एशिया को लेकर। चीन किस तरह से सिल्क रूट और बेल्ट रोड इनिशिएटिव के तहत अपना कद बढ़ा रहा है। एक तरफ युद्ध है और एक तरफ समन्वय पर आधारित व्यापार है। आइए इन दोनों मुद्दों पर हम चर्चा करेंगे Prabir Purkayastha से। प्रबीर, आज आपके साथ हम चर्चा करने जा रहे हैं Ukraine युद्ध पर, जिसकी आशंका आप लगातार बता रहे थे, दर्शक सुन रहे थे कि Ukraine अपना Counter Offensive शुरू कर सकता है। तैयारी पूरी थी और ऐसा लग रहा है जमीनी हकीकत देखकर कि उसने शुरू कर दिया है। एक अहम बांध को तोड़ दिया गया है और जैसा कि हमारे दर्शक देख सकते हैं इस नक्शे में, यह Ukraine है और यह वह इलाका है जिस पर रूस ने अपना कब्जा जमाया। एक साल से अधिक समय हो गया है इस युद्ध को चलते हुए और यह बांध है यहां पर जिस बांध को तोड़ा गया है। क्या लगता है किस तरफ बढ़ रहा है यह युद्ध?
अगर आप देखें तो पहली बात तो शुरू करते हैं जो Counter Offensive की आप बात कर रही है, कहाँ कहाँ पर लड़ाइयाँ हो रही है और उसकी दिशा क्या है, किस लिए हो रही है। एक तो एक तो बखमुत के ऊपर भी इस वक्त अटैक है, तो वो एक मान के चलेंगे कि वो पुरानी लड़ाई की कंटिन्यूएशन है।
जी।
और जो चीज़ें दिख रही है, एक तो इस दिशा में लड़ाई, इस दिशा में लड़ाई काफ़ी तेज़ है इस वक्त। तो हमने पहले भी चर्चा की थी कि इसका उद्देश्य है कि अगर यहाँ तक पहुँच जाता है इसमें से कोई भी, तो ये जो इलाका है जिसको डॉनबास लुहांस्क का russia, कि इसकी कंटिन्यूटी जो है आपकी क्राइमिया तक जाती है, ठीक है।
डोनबास और लुगांस्क का,
तो अगर ये कट जाता है तो क्राइमिया तक रूस की सामान पहुंचना, रसद पहुंचना, इस पर दिक्कत आएगी।
जी
हालांकि कर्च ब्रिज है नीचे जिसके ज़रिए भेज सकते हैं, पर लैंड के ज़मीनी ताल्लुकात अगर टूट जाता है तो उनमें कमज़ोरी एक आती है।
जी, तो मुश्किल हो जाएगा।
तो एक तो ये है स्ट्रेटेजिकली, अब पहले भी बात कर चुके थे कि ये यहाँ पर अटैक होने की संभावना है।
जी
और यहाँ पर भी जहाँ तक हमें मालूम है, जो तस्वीरें हम देख रहे हैं, रूस की यहाँ पर कई लाइंस हैं डिफेंस के लिए, कई लाइंस इन्होंने बना चुके हैं। तो ये जो लाइंस है यहाँ पर रूस की, अगर आप देखें तो यहाँ पर इनकी डिफेंस लाइंस है।
जी,
तो इसको तोड़ना एक लाइन पहले तोड़े जो एकदम बॉर्डर पे है, इसके बाद दूसरे लाइन, तीसरी लाइन, तो कहाँ तक ये तोड़ पाएंगे देखने की ज़रूरत है।
जी।
और ये भी सही है कि यहाँ पर जो Counter Offensive में इनकी ताकत क्या है मालूम नहीं है, सत्तर हज़ार कही जा रही है, पर क्या ज़्यादा लोग हैं नहीं है।
जी।
जो टैंक्स और दूसरे सामान दी गई है उनको, तो Ukraine को दिया है नेटो देशों ने, उसका इतने पैमाने पे नहीं है कि रूस की जो लाइंस है उसको आसानी में आसानी से तोड़ पाएंगे।
Ukraine को जो दिया है, नेटो देशों ने जो दिया। जी।
तो देखना पड़ेगा यहाँ पर जंग किस दिशा में जाती है, कितना दिन जाती है, क्या रूस इस अटैक को रोकने में समर्थ होता है या Ukraine को, Ukraine का इस अटैक एकदम सी ऑफ आज़ोव तक ले जाए, तो वो देखना पड़ेगा क्या होता है।
जी।
अगर वो सफल होता है इस इसमें तो क्राइमिया को आइसोलेट करने में उनकी आसानी होगी। तो एक तो ये है लड़ाई की एक पक्ष।
जी।
बखमुत की लड़ाई तो खैर बहुत दिन से चल ही रही है, तो इसलिए काउंटर अटैक उन्होंने किया है, क्या होता है नहीं होता वो देखने की बात है।
चली रही है। जी।
तो अगर हम देखें ये जो Dam है उसकी तस्वीर आई है कि Dam टूट गई है, तो वो देखिए तस्वीर जहाँ आई है उसकी एक वीडियो भी है।
तो ये जो Dam है, जी। जी। जी।
तो इन सब से साफ है कि Dam में जो पानी था वो निकलना शुरू हुआ बड़े पैमाने पे।
हम्म। हम्म।
तो ये Dam टूटने के बाद पानी इस इलाकों में घुस रहा है बड़े पैमाने पे, और यहाँ भी, यहाँ तक भी घुसने की संभावना है।
जी। क्योंकि ये बहुत अहम है, क्योंकि यहाँ पर न्यूक्लियर पावर स्टेशन भी है जो इस समय रूस के कब्जे में है।
यहाँ पे न्यूक्लियर पावर स्टेशन है, रूस के कब्जे में है, और अगर बड़े पैमाने पे पानी यहाँ घुसता है तो खतरा पैदा होता है, क्योंकि यहाँ पर रेडियो एक्टिव मटेरियल्स बहुत सारे यहाँ पर है, स्टोर्ड है, उनकी अलग-अलग स्टोरेज है, और पावर प्लांट के अंदर भी हालांकि शटडाउन कंडीशन में है, वो भी चलना ज़रूरी है, नहीं तो वहाँ जितनी टेम्परेचर बढ़ेगी, अगर आपका वो चलेगा नहीं, ये पानी जो हीट को ले जाता है वो नहीं चलेगा, तो इसमें और भी ख़तरे पैदा होने की संभावना है।
जी। जी। हम्म। जी। तो हम इस पे नहीं जा रहे हैं कि बांध किसने तोड़ा, क्योंकि दोनों तरफ से दावे अलग-अलग हैं। रूस कह रहा है Ukraine ने, Ukraine कह रहा है रूस ने। लेकिन मैं आपसे जो जानना चाह रही हूं कि ये जो बांध तोड़ा है और जैसा आप बता रहे हैं कि पानी आएगा, पानी आने से आखिर किस पे, किस इलाके पे फर्क पड़ेगा, नुकसान रूस को ज्यादा होगा या Ukraine को ज्यादा होगा?
देखिए, इस इलाका जो मैंने अभी लाल रंग से आपको यहाँ पर चिन्हित किया है, ये इलाका इस इलाके से नीचे है, मतलब बांध अगर टूटेगा तो नीचे की तरफ जाएगा, तो इधर जो है पानी ज़्यादा जाएगा।
जी। तो नीचे की तरफ जाएगा। ये रूस के कब्जे वाले इलाके हैं।
इस वक्त ये रूस के कब्जे वाले इलाके हैं। तो ये देखते हुए रूस के इलाके का जो एक संभावना है कि ये क्राइमिया से जाना आना बंद हो जाए, कम हो जाए, एक चीज़ ये है। दूसरी बात है कि न्यूक्लियर पावर स्टेशन में कुछ हो जाता है तो उसका खतरा है। तो इसको देखते हुए आप जो कह रहे हैं सही है, तो लगता है कि Ukraine का ज़्यादा हित में है कि ये बांध टूटे। पहले भी आपको याद होगा रूस ने जो शहर था खरसोन शहर को इसीलिए छोड़ दिया था कि इसकी बांध के पानी जो उस पर घुसेगा तो उसके लिए दिक्कत पड़ेगी।
जी।
ठीक है।
तो एक बात ये साफ है कि ये जो बांध टूटा है इसका इस पूरे इलाके में, और आप जिक्र कर रहे हैं कि ये पहले छोड़ दिया गया था क्योंकि यहाँ पर भी आ, पानी है आ, बड़े पैमाने पर,
और एक चीज़ है कि क्राइमिया की पानी एक कैन कनाल से आती है, तो ये बांध टूटने के बाद उस कनाल से पानी आना भी दिक्कत हो जाएगी कि वहाँ पर उसको हेड नहीं मिलेगा, जब तक ऊंचा नहीं होगा उसका लेवल नीचे तक नहीं आता।
तब तक वो पानी नीचे नहीं जाएगा।
तो कनाल के ज़रिए जो क्राइमिया की सप्लाई हो रही थी इसको पीने की पानी की, तो वो उसमें उस वक्त ये बांध टूटने से ये भी एक नुकसान है।
जी।
तो ये सब देखते हुए लगता है कि इसमें Ukraine का फ़ायदा ज़्यादा है बांध को तोड़ने पर। और आशंका यही थी कि बांध टूट सकता है इस लड़ाई में, पर बांध तोड़ना खतरनाक काम है कि बहुत सारे लोगों को इस पर असर पड़ता है।
हम्म।
तो हम सोच रहे थे शायद ऐसा कदम दोनों तरफ से नहीं ली जाएगी, पर हमारे सामने है।
हम्म। लेकिन युद्ध में हम सब जानते हैं कि जिसकी आशंका होती है और जिससे सामरिक फायदा होता है तकरीबन उसी ढंग से कार्रवाई भी होती है। और ऐसा लग रहा है कि Ukraine अपने Counter Offensive को और तेज कर रहा है और अब रूस की रणनीति क्या होगी निश्चित तौर पर हम उस पर निगाह बनाए रखेंगे। प्रबीर, अब हम चलते हैं सेंट्रल एशिया की तरफ। यहाँ चीन लगातार अपनी भूमिका, अपनी कूटनीतिक भूमिका बहुत मजबूत कर रहा है और जो समिट हुआ है china central asia summit 18 और 19 मई को, उसने एक बिल्कुल दूसरे ढंग का संकेत दिया है। जिस तरह से उसका बेल्ट रोड इनिशिएटिव है, सिल्क रूट वाला पूरा इनिशिएटिव, मतलब पूरा रास्ता रहा है, इसमें ये जो पांच प्रमुख देश हैं इनकी शिरकत होना, इन सबका xian में इकट्ठा होना, ये क्या दिखा रहा है कि चीन रूस की जगह भर रहा है या अपना कद दूसरी दिशा में ले जा रहा है?
देखिए, किसका स्थान भर रहा है तो अलग बात है, पर इस पर कोई दो राय नहीं है कि चीन की सेंट्रल एशिया की संबंध बहुत पुरानी है और हिमालय नहीं होता है बीच में। तो ये भी सही है कि चीन की साउथ एशिया, साउथ एशिया से चीन की संबंध, सेंट्रल एशिया के संबंध साउथ एशिया से, ये भी काफ़ी लंबी है, पुरानी है, पर इतना तगड़ा मजबूत नहीं है कि क्योंकि बीच में हिमालय है।
जी।
तो ये एक इशू है कि बेल्ट रोड इनिशिएटिव जो हम देख रहे हैं वही जो पुरानी सिल्क रूट का हुआ करता था कि एशियाई देशों में एक समन्वय हो और सबसे बड़ा जो चीज़ है कि ट्रेड रिलेशनशिप, तो आपका व्यवसाय बढ़े और एक देश से दूसरे चीज देश में चीज़ें जाए और आए।
और चीन की सबसे बड़ी ताकत भी आज की तारीख में व्यापार और व्यापार का जबरदस्त वर्चस्व जो पूरी दुनिया में है।
बिल्कुल, क्योंकि 30 साल पहले अगर आप देखें, 10-20 साल पहले भी देखें तो अमेरिका था मुख्य ट्रेडिंग पार्टनर मुल्क, ज़्यादातर मुल्कों के देश दुनिया में।
जी।
अब जो है ज़्यादातर देशों की मुख्य ट्रेडिंग पार्टनर इस वक्त चीन है। तो ये स्थान जो उन्होंने पूर्ति की है, और अमेरिका का ताकत अगर देखें तो फाइनेंशियल है और मिलिट्री ताकत है, ये दो ताकत है।
जी। जी।
और ये चीन की ताकत अगर देखें तो उनका मुख्य ताकत जो है ट्रेड का है और उत्पादन करने की इंडस्ट्री का है, और इसीलिए इंडस्ट्रियल चीज़ें काफ़ी चीन से दूसरे देशों पे जाते हैं।
प्रबीर, देखिए ये बैठक इसलिए भी बहुत अहम है क्योंकि ये बैठक हुई xian में। xian में ही सिल्क रूट का केंद्र रहा है और देखिए जिस तरह से ये तमाम देश, ये जो तमाम देश जो बहुत अहम हैं सिल्क रूट और बेल्ट रूट इनिशिएटिव के लिए, यह पांच देश, इन पांच देशों की शिरकत वहां होना दिखा रहा है कि बहुत तगड़ी तैयारी है चीन की।
सवाल पुरानी है, पुराने इतिहास को अगर देखें इनके साथ पुराना संबंध चीन का रहा है और वो संबंध हाँ वही
इन तमाम देशों के साथ, कजाकिस्तान के साथ, किर्गिस्तान के साथ, तजाकिस्तान है, उज्बेकिस्तान है, तुर्कमेनिस्तान है।
तो सबके साथ मैंने जो पहले कहा, देखिए जगहों का नाम बदलते रहते हैं क्योंकि राजा रजवाड़े बदलते रहते हैं, उसको छोड़ दीजिए। इस इलाके इस इलाका का संबंध साउथ एशिया के साथ रहा है, चीन से ज़्यादा रहा है, क्योंकि बीच में हिमालय नहीं है जो मैंने पहले कहा।
जी। जी।
तो इसको देखते हुए ये पुराना सिल्क रूट का हिस्सा है जो आप कह रहे हैं, जो यहाँ से यूरोप तक जाती है। अभी भी चीन का जो सिल्क रूट है तो वो भी है कि मंगोलिया के होते हुए रूस के साथ उसका संबंध बन रहे हैं। ये ये चीन का रूस के साथ मंगोलिया के ज़रिए रह रहा है, उसका भी सिल्क रूट का एक हिस्सा है। इसके बाद रूस होते हुए यूरोप की तरफ भी उसका एक सिल्क रूट का रास्ता है, जो इस वक्त रुकावट उस पर लगा हुआ है क्योंकि सैंक्शंस रूस पे है।
जी।
पर इसके साथ साथ और भी अलाइनमेंट्स चीन जो बना रहा है, तो सिल्क रूट यहाँ से बना रहा है और साउथ एशिया की तरफ भी उसका पाकिस्तान के ज़रिए उसका दिशा है। सॉरी, अंडू करना पड़ेगा। और तीसरा रास्ता जो है इधर से होते हुए पाकिस्तान तक भी जा रहा है, जिसको बाद में पोर्ट में ले जाके पोर्ट में ले जाने की आएंगे और ईरान के साथ संबंध, सामुद्रिक संबंध भी होंगे।
नीचे तक नीचे तक ले जाने की उनकी योजना है कि यहाँ कहीं आएंगे वो। जी।
हालांकि सामुद्रिक संबंध भारतवर्ष का भी ईरान के साथ होगा और रूस के साथ अल, अलग रास्ता बन रही है जो आपके यहाँ होते हुए, आपके ईरान के होते हुए भारतवर्ष के साथ ये भी संबंध बनने की बात चल रही है।
जी।
तो ये जो सारे कोशिशें हैं, जो सारे कोशिशें ये है कि ट्रेड आपस में हो और इस आपसी ट्रेड में दूसरे मुल्क जो है दखल अंदाज दखल अंदाजी ना करे।
समीकरण है। हाँ हाँ, दखलंदाजी ना करें। जी।
और इसीलिए दो चीज़ें हैं, एक तो है एक संपर्क होनी चाहिए जिसकी आप दिखा रहे हैं xian में जिसकी बातें हो रही है, तो ये एक सिल्क रूट की जो अलाइनमेंट है उसको लेके सेंट्रल एशिया तक। रूस इस वक्त जो है सेंट्रल एशिया का सामरिक रूप में, मिलिट्री रूप में एक बहुत अहम भूमिका प्ले कर रहा है और उसका परिपूरक भूमिका चीन प्ले कर सकता है इकोनॉमिक तौर पे। तो एक तो ये समन्वय हो रही है, तो चीन और रूस दोनों इसमें शामिल है कि सेंट्रल एशिया में यूरोपीय ताकत और अमेरिका वहाँ दखलंदाजी न कर पाए, दोनों की एक समन्वय इसीलिए है।
हम्म। जी।
और जो दूसरी बात है कि फाइनेंशियल कंट्रोल जो दुनिया की है इस वक्त अमेरिका के हाथ में, वो धीरे धीरे कमज़ोर किया जाए, आ, एक आपस की ट्रेड हो और इस मुद्रा में हो जो डॉलर ना हो, तो ये भी येन में हो और किसी करेंसी में हो।
जी। भाई हमने देखा कि जैसे रूस पे लगा तो रूबल में लोगों ने करना शुरू किया, जितना समझौता उन्होंने रूस के साथ किया।
इंडिया के साथ रूपी रूबल ट्रेड हो रहा है, जिसके लिए रूस का भी कहना है कि हमारे पास इतना रुपया इकट्ठा हो गया, हम क्या करें इसका।
जी। जी जी।
तो ये जो ट्रेड रिलेशनशिप्स हैं वो डॉलर को अवॉइड करके एक आपसी रिलेशनशिप बना रहे हैं। और सेंट्रल एशिया के खेल में अमेरिका को कैसे धीरे धीरे अलग किया जाए, बाहर किया जाए, लग तो ही रहा है, लग तो ही रहा है क्योंकि रूस का सामरिक शक्ति, मिलिट्री ताकत वहाँ पर है।
बाहर किया जाए, तकरीबन बाहर ही हो रहा है लगातार जिस तरह के समझौते हो रहे हैं।
और अभी आपको याद होगा कजाकिस्तान के साथ आर्मेनिया की लड़ाई हो रही थी, उसमें रूस हस्तक्षेप किया शांति के लिए।
जी।
तो उस तरह रूस की एक मिलिट्री भूमिका है, उसकी इन्फ्लुएंस है, क्योंकि ये पहले सोवियत यूनियन के हिस्से थे। तो
जी, तो मुझे लगता है कि आ, कम से कम इस समिट में जिस तरह से जो तस्वीरें हमारे सामने आई हैं वो बता रही है कि बहुत ही दूसरे ढंग का एक सौहार्द इन तमाम देशों के साथ स्थापित करने में और अपना जो बहुत एम्बिशियस, मतलब दुनिया का सबसे बड़ा इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट है जो बेल्ट रोड इनिशिएटिव है, दुनिया में अभी तक ऐसा इनिशिएटिव नहीं हुआ है जिसको लीड, जिसका नेतृत्व चीन कर रहा है, तो उसमें एक अहम पहलकदमी के तौर पर हम इसे निश्चित तौर पर देख सकते हैं।
हाँ, क्योंकि फाइनेंशियल ताकत अमेरिका का कम हो रहा है, उत्पादन करने का इंडस्ट्रियल आउटपुट उस तरह से आजकल उसके हाथ में नहीं है, और चून चीन उस जगह को ले रहा है, तेज़ी से भर रहा है।
बहुत तेजी से भर रहा है।
उसके साथ साथ दूसरे देश भी उस रेस में हैं, पर इस वक्त पीछे है। जैसे हमारी कोशिश तो हमारी है कि हमारे एक्सपोर्ट बढ़ाए, पर अभी भी उस तरह के इंडस्ट्रियल बेस जो चीन ने बना लिया है उसको बनाने में हमें वक्त लगेगा। तो देखना पड़ेगा इस जगह का अमेरिकी की कमज़ोरी जो है, यूरोप की जो कमज़ोरी है, वो भी यूरोप की भी स्थान ले रहा है, उस पर कौन कौन देश, कौन कौन सा मुल्क उस जगह को भर सकता है।
जी।
चीन अपना बेल्ट रोड इनिशिएटिव से एक कदम आगे है।
जी, तो निश्चित तौर पे इस पे हम अपनी नज़र बनाए रखेंगे कि एक तरफ युद्ध के समीकरण हैं और दूसरी तरफ व्यापार और व्यापार के लिए तमाम छोटे बड़े देशों से सहयोग के इनिशिएटिव्स भी दुनिया में चल रहे हैं। बहुत बहुत शुक्रिया प्रबीर। दोस्तों, अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति में और अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति से अंतर्राष्ट्रीय राजनीति और अंतर्राष्ट्रीय व्यापार का क्या रिश्ता है, किस तरह से आर्थिक ताकत दुनिया में आपको ताकतवर देश बनाती है, इसकी ताज़ा मिसाल है चीन। चीन ने लगातार इस पूरे इलाके में अपनी पैठ जिस तरह से मजबूत की है, उसने अंतर्राष्ट्रीय इक्विलिब्रियम को बहुत बड़े पैमाने पर बदला है और शायद यही एक रास्ता है जो दिखाता है कि युद्ध के बिना भी किस तरह से एक देश दुनिया में अपना आधिपत्य कायम कर सकता है। बने रहिए हमारे साथ, देखिए न्यूज़ क्लिक पड़ताल दुनिया भर की, क्योंकि नक्शों के साथ अंतर्राष्ट्रीय कूटनीति सिर्फ और सिर्फ आपको यहीं देखने को मिलती है। शुक्रिया।